Hello everyone, welcome back to Pathfinder. My name is Nidhi. How are you guys doing? I hope you all are doing absolutely good. दोस्तों आज मैं बात करूंगी आपके साथ नेपाल की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के बारे में। और हम ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि नाइन्टीज़, नाइन्टीज़ में, नाइनटीन नाइन्टीज़ में जब, अ, नेपाल का ट्रांजिशन हुआ इनटू अ पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी और 2008 में जब ये एक रिपब्लिक बना, तब से लेकर अब तक, मतलब इन पूरे, अ, हम ये कह सकते हैं 32 सालों में, 2022 में गवर्नमेंट बनी, इन 32 सालों में 33 सरकारें नेपाल देख चुका है, 33 बार सरकार बदली है। और जो 2022 में सरकार बनी ना, पुष्प कमल दह-, दहल जो प्रचंड हैं, उनकी जो पीएम है, कोलिशन गवर्नमेंट बनी, ये भी 4 बार फ्लोर टेस्ट के लिए जा चुके हैं। ये अलग बात है कि चारों बार he has won the vote of confidence. आज ही इन्होंने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जीता है अपने पार्लियामेंट में, चौथी बार इन दी 18 मंथ्स टेन्योर, अपने 18 महीने के टेन्योर में चौथी बार ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए गए हैं और जीते भी हैं। आज के सेशन में हम इसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। पहले प्रचंडा के बारे में जान लेते हैं। प्रचंड जो अभी पीएम है नेपाल के, ये 69 इयर्स के हैं और ये फॉर्मर गुरिल्ला लीडर हैं from the Communist Party of Nepal Maoist Centre, जो कि तीसरी सबसे बड़ी पार्टी है in the House of Representatives. HOR यानी उनकी जो पार्लियामेंट है उसकी हम बात कर रहे हैं, it is House of Representatives. इन्होंने इस चौथे वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में 275 सदस्य जो इनका हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है उसमें 157 वोट्स हासिल कर कर फिलहाल बहुमत हासिल कर लिया है। ठीक है, नाउ यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि टोटल 158 लॉ मेकर्स ने पार्टिसिपेट किया वोटिंग में इस इन दिस फ्लोर टेस्ट, जहां पर जो मेन ऑपोजिशन नेपाली कांग्रेस थी उसने बॉयकॉट कर दिया वोटिंग प्रोसेस को और यहाँ पर स्लोगन चैंट किए गए against the deputy prime minister and the home minister Rabi Lamichhane, जिन पर ये एक्यूजेशन है, उन पर ये आरोप लगा हुआ है कि उन्होंने मिस अप्रोप्रिएशन किया है कोऑपरेटिव फंड्स का, जिसकी वजह से पूरा का पूरा जो सेशन था वो काफ़ी डिले हुआ। यहाँ मैं बता दूं कि एक सदस्य जो था हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव का, that person remained neutral in the entire voting process. तो आउट ऑफ 158, 157 ने वोट किया फेवर में, एक न्यूट्रल रहा। इस तरह से वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जीत गए प्रचंड। इसके बारे में और डिटेल में बात करेंगे, but before moving forward this is my small introduction. This is my Telegram channel दोस्तों, जहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हो for all my class update schedules and PDFs. Unacademy के रिजल्ट्स की बात करूं तो Unacademy learners shine in 2023 result as well, जहां पर 315 से ज़्यादा लर्नर्स हैव क्वालिफाइड।
जो किसी ना किसी रूप से हमारे प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए थे। With the help of Unacademy IAS advantage, यहाँ मैं बताऊँ आपको कि आपको ना केवल यहाँ कॉम्प्रिहेंसिव जीएस मिलता है, सी सैट ऐसे राइटिंग क्लासेस मिलती है, current affairs का फुल कवरेज है, रेगुलर इंटरेक्शन होता है आपका एजुकेटर्स के साथ, टेस्ट सीरीज आपकी सॉर्टेड है, प्रीलिम्स और मेंस दोनों की ही, plus one on one mentorship और डाउट सॉल्विंग भी आपको यहाँ मिल जाती है। कैसे इसको अवेल कर सकते हैं? By enrolling into a courses at the offline centres. हमारे जो ऑफलाइन सेंटर्स हैं वो दिल्ली में मुखर्जी नगर और करोल बाग में है, वहीं यूपी में एक सेंटर हमारा प्रयागराज में है। तो यदि आप इनके आसपास के एरियाज में रहते हैं तो अभी जाके सेंटर विजिट कीजिए। सारी डिटेल्स जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे along with the addresses, phone numbers etcetera. अगर आप यूपी प्रयागराज से प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप UPSC के साथ यूपी पीसीएस की तैयारी भी कर सकते हैं इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के के साथ मिलकर। तो मतलब अगर आप यूपी पीसीएस के एस्पिरेंट हैं तो भी आप यहाँ पर एनरोल कर सकते हैं with the courses at great discounts. In numbers पर आप कॉल करके अपनी सभी क्वेरीज को रिजॉल्व भी कर सकते हैं। चलिए यहाँ मैं आपको बता दूं कि पूरा ये जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस था ये क्यों आया, किस आधार पर आया। तो ये जो प्राइम मिनिस्टर प्रचंड है उन्होंने जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया, it was as per article 100 clause 2 of constitution of Nepal. तो नेपाल का जो संविधान है उसके इस आर्टिकल के अंतर्गत ये किया गया। यहाँ प्रचंड सी का vote of confidence after the coalition partner, जो, अ, इनके डेप्यूटी पीएम भी थे, इन्होंने रिजाइन कर दिया और इनकी पार्टी ने सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया। तो डेप्यूटी पीएम उपेंद्र यादव की जो जनता समाजवादी पार्टी थी उसने अपना सपोर्ट विड्रॉ कर लिया from the government on thirteenth May, जिसके बाद पार्टी में हो गया स्प्लिट। Now Nepal में होता क्या है, नेपाल में प्राइम मिनिस्टर को 30 दिन के अंदर अंदर, 30 डेज के अंदर अंदर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना होता है। यदि जिस पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कोलिशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसमें स्प्लिट हो जाए या फिर इनका कोई सदस्य जो है अपना सपोर्ट विड्रॉ कर ले, कोलिशन में कोई जो मेंबर है वो अपना सपोर्ट विड्रॉ कर ले, ठीक है। तो ऐसे में सिचुएशन आ जाती है वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की, मतलब आपको फ्लोर टेस्ट पे जाना पड़ेगा। यहाँ पे to win the vote of trust and to continue to lead the government, Prachanda जो कि communist party of Nepal Maoist centre जैसा कि मैंने आपको बताया उससे बिलोंग करते हैं, उनको कम से कम 138 लॉ मेकर्स का सपोर्ट चाहिए था in the 275 member house of representatives, ठीक है। 275 सदन, सदन की फुल संख्या है, इसमें से 138 उनको चाहिए मेजोरिटी के लिए। यहाँ पर प्रचंड को मिले हैं 157 votes in the vote of confidence and he has won it. Now ये जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस है ये ऐसे समय पर आया जब एक तो डेप्यूटी जो पीएम है उन्होंने रिजाइन कर लिया, दूसरी तरफ इनके जो, अ, होम मिनिस्टर हैं रवि लामिछाने, इनके ऊपर ऑलरेडी आरोप लगे हुए हैं of misappropriation of cooperative funds, इन्होंने पैसे को मिसअप्रोप्रिएट किया है। तो अगर हम मेंबर्स की बात करें नेपाल की रूलिंग कोलिशन की, तो उसमें ये सभी पार्टीज के मेंबर थे।
which were like 77 seats थी सीपीएम, सीपीएन यूएमएल की जो मेन बड़ी पार्टी है, 32 सीट माओइस्ट सेंटर की थी, 21 राष्ट्रीय स्वतंत्रता पार्टी, 7 सीट्स थी न्यूली फॉर्म जनता समाजवादी पार्टी जिसके डेप्यूटी पीएम थे यादव, जिन्होंने अपना सपोर्ट विड्रॉ किया और उसके बाद ही प्रचंड को यहाँ पर जाना पड़ा वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने के लिए, ठीक है, मतलब ये प्रूव करने के लिए अपनी majority, which he has actually proved now. 10 seats यहाँ पर सीपीएन यूनिफाइड सोशलिस्ट की भी थी, ठीक है, आउट ऑफ द 275, मतलब ये पहले था अच्छा खासा, मतलब कोलिशन की सरकार बनी हुई थी, लेकिन 7 लोगों ने, एक पूरी पार्टी ने विड्रॉ कर लिया अपना समर्थन, जिसके बाद इनको फिर से प्रूव करना पड़ा। अगर हम प्रचंड के और उनके सपोर्ट की बात करें तो हम ये देखते हैं कि जब से प्रचंड जीत कर आए हैं 2022 दिसंबर से, तब से ही 4 बार ये जा चुके हैं वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए, ठीक है, 4 बार इन्होंने अपनी मेजॉरिटी प्रूव की है सदन में, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में, और हर बार इनका जो सपोर्ट है वो घटता हुआ नजर आ रहा है। जैसे सबसे पहले जनवरी 2023 में जब ये गए तो ही ऑब्टेन 268 वोट्स, ठीक है, आउट ऑफ 275। उसके बाद मार्च में दोबारा इनको जाना पड़ा वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए, तो 172 वोट्स मिले इनको फेवर में। इसके बाद ये और कमज़ोर हुआ जब इनको 157 वोट्स मिले in the third floor test which was held in March this year, इसी साल। So this ways and this fourth जो अभी हुआ floor test, again he received 157 votes only. तो अब ये ल-, चौथी बार आए हैं इनमें, ठीक है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि 268 से घटकर जो सपोर्ट है इनका 157 पर रह गया। तो ऑलरेडी 2 साल में ये 4 बार अपनी मेजॉरिटी प्रूव कर चुके हैं, फ्लोर टेस्ट के लिए जा चुके हैं। आने वाले समय में क्या होगा, क्या स्टेबिलिटी बनी रहेगी नहीं बनी रहेगी, ये तो समय बताएगा, पर दैट वाज अबाउट इट। तो एक बार फिर से PM Prachanda ने अपनी बहुमत को साबित किया है, despite the break, despite the, the, uh, revolt and जो भी उनके अगेंस्ट रेजिस्टेंस है उसको सबको ओवरकम करके, and he still remains the PM in Nepal. That was it from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel, and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest updates. Thank you so much. God bless. Take care. Bye bye.